हेलो दोस्तों सुवागत है आप से भी का हमारे इटूब चैनल में तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं उत्तर परदेश राज के और राइया जिला के बारे में तो दोस्तों वीडियोस को पूरा देखिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाते हैं तो हमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताएगा तो औरहिया जिला यह जिला भारत देश के उत्तर परदेश राज में इस्तेथ उत्तर परदेश के कुल 75 जिलों में से एक औरहिया जिला के नाम से जाना जाता है इस जिले का हेट कोटर ओपिस औरहया सहर में मौजूद है और औरहया जिला कानपूर मंडल के अंतरगत आता है औरहया जिला पहले इटावा जिले का हिस्सा हुआ करता था लेकिन अब इस जिला को इटावा जिला से अलग कर दिया गया है इस जिले की अस्थापना 17 सेप्टेंबर 1997 को दो तैसिल औरईया और बिधुना को इटावा जिला से अला करके नए जिले औरईया के रूमें अस्थापित किया गया था इससे पहले औरईया जिला इटावा जिले का एक बहुती महत्तुपूर हिस्सा हुआ करता था और रहिया जिला के पुड़ुसी जिले का नाम कन्नोज जिला, इटावा जिला, जालोन जिला और कानपुर जिला है इसके उत्तर में कन्नोज जिला, दच्छिड में जालोन जिला, पुरु में कानपुर दिहा जिला और पच्छिम की ओर इटावा जिला है और यह जिला में तीन तैसील, साथ बलोक, साथ नगर पंचायत, साथ नगर पालिका, इगारा पुलिस इस्टेशन, एक मुख अस्पताल, एक मुख विश्व विद्याले, 848 गाउं में बटा हुआ है चेतरफल की बात करें तो उत्तर पर्देश का और यह जिले का कुल चेतरफल, 211 वर्ग किलो मीटर में फैला हुआ है और आबादी की बात करें तो वर्ष 2011 के जनगरना की अनुसार, और यह जिला की कुल आबादी, 13,89,545 है जिसमें की पुरुष की कुल आबादी, 7,4,000 और महिला की कुल आबादी, 6,49,000 है और यह जिला के मुख्य बोली जाने वरी भाषा हिंदी है और यह जिला के मुख्य नदी का नाम यमुना नदी है यमुना नदी के किनारे पर बसा यह जिला उत्तर परदेश की राजधाने लखनाव से महाज 180 किलोमीटर तथा देश की राजधाने दिल्ली से लगबग 403 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है सड़क रास्ते की बात करें तो इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े सड़क हैं जिसके माद्यम से यहां के लोग उत्तर परदेश के बड़े-बड़े सहरों में जा सकते हैं वैसे इस जिला के माद्यम से निशनल हाईवे संक्या दो गुजरती है जो आगे चल कर उत्तर परदेश के बड़े-बड़े जिलों के साथ जूरती है यह जिला बस के माद्यम से भी परोसी जिला और जिला के छोटे बड़े गावों तक भी बस सेवा मुईया परदान कराती है रेलबे इस्टेशन की बात करें तो और रहिया जिला के मुख रेलबे इस्टेशन का नाम दीबियापूर रेलबे इस्टेशन है इस रेलबे इस्टेशन में चार पलेटफोर्म और पांच पटरी सामिल है और इसका इस्टेशन कोड पी एच डी है और इस railway station की अस्थापना सन 1886 में हुई थी बाद में 1961 से 1963 के बीच इस railway line को electrify किया गया था दिवियापूर railway station North Eastern Railway Zone के एलहाबार डिविजन की अंतरगत आता है सिच्छा की बात करें तो इस जिला में कई ऐसे छोटे बड़े स्कूल वा कॉलेज हैं जिसके माध्यम से यहां के बच्चे अच्छी तरह से सिच्छा प्राप्त कर सकते हैं वैसे इस जिले की कुल स्कूल वा कॉलेज की नाम इस परकार हैं सिरी जनता इंटर कालेज, जनता महाविद्धाले, अजीत मल, सिरी राधा किष्ण इंटर कालेज, चोधरी विसंबर सिंग, भारती इंटर कालेज, सरोसती ज्यान मंदीर, चिल्डरेन पबलिक स्कूल, सुर्या पबलिक स्कूल और आइडियल पबलिक स्कूल आधि नामों स के लोग काफी वाकिव हैं यह जितने भी स्कूल वा कॉलेज हैं यह सभी और रहिया जिला में ही मौजूद हैं बेवसाई की बात करें तो इस दिले का मुखी बेवसाई खेती है यह मुणा नदी के किनारे पर बसे होने के कारण यहां की मिट्टी काफी उपजाऊ है और यहा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें और दोस्तों अगर आप अपने जिला के बारे में जानना चाते हैं तो भी अमें नीचे कोमेंट करक पर जरूर बताएं और वीडियो पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद